तो प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। प्यारे विद्यार्थियों, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं त्रैमासिक परीक्षा 2022-23 कक्षा 11वीं राजनीति विज्ञान विषय का पूरा क्वेश्चन पेपर और इसका सॉल्यूशन। अगर दोस्तों आपने इस वीडियो को पूरा लास्ट समय तक देख लिया तो आप ये समझिएगा कि आपको पूरा का पूरा कक्षा 11वीं का राजनीति विज्ञान विषय का पूरा क्वेश्चन पेपर और इसके उत्तर आपको दोस्तों समझ में आ जाने हैं। तो चलिएगा प्यारे विद्यार्थियों, बिना किसी देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं, देखते हैं और समझते हैं कि आपका कक्षा 11वीं का राजनीति विज्ञान विषय का क्वेश्चन पेपर किस प्रकार का आएगा, कितने क्वेश्चन दोस्तों परीक्षा में यहाँ से पूछे जाएंगे और आप सबको इसकी तैयारी किस प्रकार से कर लेनी है। अगर दोस्तों आपने इस वीडियो को पूरा लास्ट समय तक देख लिया तो आप ये समझिएगा कि पूरा का पूरा आपको क्वेश्चन पेपर अच्छे से समझ में आ जाएगा। और पूरा दोस्तों अगर आपके पास में इस नंबर के कोड वाला पेपर आता है तो ऐसा कैसे क्वेश्चन पेपर दोस्तों आपको परीक्षाओं में देखने को मिलेगा। चलिएगा अब आगे बढ़ते हैं और बिना किसी देरी के वीडियो में देखते हैं, समझते हैं कि आपका कक्षा 11वीं का राजनीति विज्ञान विषय का क्वेश्चन पेपर आपका किस प्रकार का आएगा, कितने क्वेश्चन दोस्तों परीक्षा में यहाँ से पूछे जाएंगे आपसे और इन सब की तैयारी आपको किस प्रकार से कर लेनी है। तो देखिएगा दोस्तों, आप पूरी तरह से यहाँ से इसको देख सकते हो। आपका जो राजनीति विज्ञान विषय का क्वेश्चन पेपर होगा कक्षा 11वीं त्रैमासिक परीक्षा राजनीति विज्ञान विषय का पूरा का पूरा जो आपका क्वेश्चन पेपर होगा उसमें दोस्तों टोटल प्रश्नों की संख्या 23 होगी और कुल मुद्रित प्रश्नों की संख्या 8 होगी और समय दिया जाएगा दोस्तों 3 घंटे का और पूर्णांक होगा दोस्तों आपका 80 अंकों का। तो आप सब लोग दोस्तों यहाँ से इसको इस प्रकार से समझ सकते हो। चलिएगा आप आगे बढ़ते हैं, देखते हैं और समझते हैं कि आपका कक्षा 11वीं का राजनीति विज्ञान विषय का क्वेश्चन पेपर आपका किस प्रकार का आया है और किस प्रकार से दोस्तों आपको इसकी तैयारी कर लेनी चाहिए। देखिएगा, इस सब के लिए आपको इस क्वेश्चन पेपर को बिल्कुल लास्ट समय तक जरूर देखना होगा, तभी जाके दोस्तों आपको पूरा क्वेश्चन पेपर और इसके उत्तर आपको समझ में आ पाएंगे। तो चलिएगा प्यारे विद्यार्थियों, अब देखते हैं आपके क्वेश्चन पेपर का सॉल्यूशन। तो देखिएगा प्यारे विद्यार्थियों, ये रहा आपका क्वेश्चन पेपर पूरा का पूरा। इसी प्रकार का क्वेश्चन पेपर दोस्तों आपको परीक्षाओं में देखने को मिल जाएगा। आप लोग यहाँ से इसको देख पढ़ और समझ सकते हो। तो देखिएगा यहाँ पर पहला क्वेश्चन लिखा है, संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव कब रखा गया। तो देखिएगा दोस्तों, इसका राइट आंसर आपका फर्स्ट नंबर का आ जाएगा, 13 दिसंबर 1946 को रखा गया। उसी के अलावा अगला क्वेश्चन दे रखा है, किस मौलिक अधिकार को 44वें संविधान संशोधन द्वारा मूल अधिकारों की सूची से हटा दिया गया। तो देखिएगा दोस्तों, ये जो दूसरे नंबर का क्वेश्चन दिया गया है इसका राइट आंसर दोस्तों आपका ये आ जाएगा, संपत्ति का अधिकार। और उसी के अलावा दोस्तों अगला क्वेश्चन आप लोग यहाँ से इसको देख पा रहे हो, क्या लिखा गया है, निम्नांकित में से किस विद्वान ने नौकरशाही को मेज का शासन कहकर संबोधित किया। तो देखिएगा दोस्तों, 7 नंबर का जो क्वेश्चन यहाँ पर लिखा गया है इसका राइट आंसर दोस्तों आपका यह आ जाएगा, फाइनर ने। किसने किया था दोस्तों? फाइनर ने मेज का शासन कहकर संबोधित किया था। उसके अलावा अगला क्वेश्चन लिखा गया है, सरकारी या आयोग किस वर्ष गठित हुआ। देखिएगा दोस्तों, 10 नंबर का जो क्वेश्चन आपका दिया गया है इसका राइट आंसर दोस्तों आपका ये आ जाएगा 1983 में ये गठित हुआ था। इसी के अलावा दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपको दिया गया है, या नंबर के क्वेश्चन को दोस्तों आप लोग आसानी से यहाँ से देख पढ़ समझ सकते हो। तो देखिएगा या नंबर का जो क्वेश्चन दिया गया है इसमें लिखा है भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिस प्रकार का न्याय प्रदान किया गया है वे है। देखिएगा दोस्तों या नंबर का जो क्वेश्चन दिया गया है इसका राइट आंसर दोस्तों आपका यह आ जाएगा उपयुक्त सभी। और उसी के अलावा अगला जो रा नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर दे रखा है दोस्तों, वे अधिकार जिनका देश के संविधान में उल्लेख किया जाए तथा जिनका अतिक्रमण अथवा हनन होने पर व्यक्ति न्यायपालिका की शरण ले सके वो कैसे अधिकार कहलाते हैं। तो देखिएगा दोस्तों इसका राइट आंसर दोस्तों आपका आ जाएगा मौलिक अधिकार। किस प्रकार के अधिकार कहलाते हैं दोस्तों? ये मौलिक अधिकार कहलाते हैं। और उसी के अलावा दोस्तों आप आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन को देखते हैं। तो देखिएगा दोस्तों यहाँ पर ये क्वेश्चन दिए गए हैं, आप आसानी से दोस्तों इनको देख पढ़ो समझ सकते हो। तो देखिएगा यहाँ पर लिखा गया है निम्नलिखित रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। जी हाँ दोस्तों, यहाँ से आपसे रिक्त स्थानों की पूर्ति पूछी गई है। पहला रिक्त स्थान लिखा गया है ने संविधान सभा का बहिष्कार किया। किसने किया था दोस्तों? देखिएगा तो इसका राइट आंसर आ जाएगा दोस्तों मुस्लिम लीग ने। किसने किया था दोस्तों? मुस्लिम लीग ने संविधान सभा का बहिष्कार किया था। तो आप लोग यहाँ से इसको लिख लेंगे। उसी के अलावा अगला क्वेश्चन, जिन व्यक्तियों को मताधिकार प्राप्त होता है उन्हें कहा जाता है। देखिएगा दोस्तों जिन व्यक्तियों को मताधिकार प्राप्त होता है उनको क्या कहा जाता है? मतदाता कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? मतदाता। उसी के अलावा अगला क्वेश्चन लिखा है क्वेश्चन नंबर 3, सामान्यतः लोकसभा का कार्यकाल वर्ष का होता है। तो देखिएगा दोस्तों सामान्यतः लोकसभा का जो कार्यकाल होता है वो 5 वर्ष का होता है। आप लोग यहाँ से इसको नोट कर लेंगे। उसी के अलावा दोस्तों अगला क्वेश्चन, ग्राम स्तर पर पंचायतें होती है। देखिएगा दोस्तों ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायतें होती है, आप लोग यहाँ से नोट कर लेंगे। क्या होती है दोस्तों? ग्राम पंचायतें। तो आप लोग इस प्रकार से नोट कर लेंगे। और उसी के अलावा अगला क्वेश्चन दे रखा है लेनिन, स्टालिन तथा कार्ल मार्क्स का संबंध राजनीतिक सिद्धांत से है। तो देखिएगा दोस्तों इसका राइट आंसर आपका आ जाएगा मार्क्सवाद। कैसे सिद्धांत दिए थे इन्होंने दोस्तों? मार्क्सवादी सिद्धांत दोस्तों इनके द्वारा दिए गए थे। तो आप लोग यहाँ से इसको लगा लेंगे। और उसी के अलावा दोस्तों आगे क्वेश्चन दिए गए हैं, देखिएगा को अधिकार के साथ साथ कर्तव्य भी निभाने पड़ते हैं। देखिएगा दोस्तों इसका राइट आंसर आपका आ जाएगा नागरिकों को अधिकार के साथ साथ दोस्तों कर्तव्य भी निभाने पड़ते हैं। अगला क्वेश्चन, नकारात्मक धरातल पर का अभाव ही शांति है। तो देखिएगा दोस्तों इसमें आपको लिख लेना हिंसा। नकारात्मक धरातल पर हिंसा का अभाव ही दोस्तों क्या है? शांति है। उसी के अलावा दोस्तों आगे आप लोग यहाँ से इसको देख सकते हो। इस जगह से दोस्तों आपसे सही जोड़ी का मिलान पूछा गया है, आप सही जोड़ी पूरी कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिएगा दोस्तों पहले नंबर की सही जोड़ी का मिलान दोस्तों आपको चौथे नंबर से कर लेना है। और इसके अलावा 12 नंबर की सही जोड़ी का मिलान दोस्तों आपको फर्स्ट से कर लेना है।
और सा नंबर की जोड़ी का मिलान दोस्तों आपको छठे नंबर से कर लेना है। और नहीं दोस्तों, ये सा का छठे से मिलान हो जाता तो आप लोग यहाँ से कर लें इस प्रकार से। और दा नंबर की जोड़ी का मिलान दोस्तों आपको दूसरे नंबर से कर लेना है। इसके अलावा दोस्तों या नंबर पे जो दे रखा है इसकी जोड़ी का मिलान दोस्तों आपका इससे हो जाएगा और इसका इससे हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप सभी लोग दोस्तों यहाँ से जोड़ी का मिलान कंप्लीट कर लेंगे। चलिएगा दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं। तो देखिएगा दोस्तों आगे लोग आप लोग यहाँ से इसको देख पा रहे हो, एक वाक्य या एक शब्द में उत्तर यहाँ से आपसे पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन दे रखा है, क्रिप्स मिशन कब भारत आया था? तो देखिएगा दोस्तों क्रिप्स मिशन 1942 में भारत आया था। आप लोग यहाँ से इसको लिख लेंगे। और उसी के अलावा अगला क्वेश्चन, व्यवस्थापिका द्वारा बनाए गए कानूनों को कौन क्रियान्वित करता है? तो देखिएगा दोस्तों व्यवस्थापिका के द्वारा जो कानून बनाए जाते हैं इनको कार्यपालिका क्रियान्वित करती है। कौन दोस्तों? कार्यपालिका। तो आप लोग यहाँ से इसको लिख लेंगे, कौन क्रियान्वित करती है? कार्यपालिका। उसी के अलावा अगला क्वेश्चन लिखा गया है, उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करवाता है? तो देखिएगा दोस्तों उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा होती है दोस्तों, आप लोग लिख लोगे राष्ट्रपति। उसी के अलावा अगला क्वेश्चन लिखा है, भारतीय संविधान के मौलिक ढांचे की धारणा का विकास किस मुकदमे में हुआ? देखिएगा क्वेश्चन नंबर 4 दिया गया है, आप लोग यहाँ से इसको समझ सकते हो। तो देखिएगा क्वेश्चन नंबर 4 का राइट आंसर आपका आ जाएगा स्वामी केशवानंद भारती। किसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका? स्वामी केशवानंद भारती दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसी के अलावा दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, देख सकते हो आप लोग क्या लिखा है, आप पूरी तरह से यहाँ से इसको देख लेंगे और समझ लेंगे। तो देखिएगा क्वेश्चन नंबर 5 जो लिखा गया है, कुछ देशों में सकारात्मक कार्रवाई को किस क्षमता को बढ़ाने के लिए अपनाया गया है? तो देखिएगा दोस्तों इसका राइट आंसर आपका आ जाएगा अवसरों की समानता, अवसरों की समानता इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसी के अलावा अगला क्वेश्चन देखिएगा, कुछ लोग जनसाधारण के लिए किसे अफीम की संज्ञा देते हैं? तो देखिएगा दोस्तों जनसाधारण के लिए दोस्तों धर्म को अफीम की संज्ञा दी जाती है, आप लोग यहाँ से लिख लेंगे। मुक्त बाजार समझौते का एक अवगुण लिखिए। देखिएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर 7 जो दिया गया है इसका राइट आंसर आपका आ जाएगा दोस्तों, ये समझौता श्रमिकों के मूलभूत अधिकारों का हनन करता है। और उसी के अलावा दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, आप लोग देख पढ़ो समझ सकते हो, निम्नलिखित के सत्य असत्य बताइए। यहाँ से दोस्तों आपको इनके सत्य असत्य बताने हैं। पहला क्वेश्चन लिखा है, वर्तमान में भारतीय नागरिकों को 7 मौलिक अधिकार प्राप्त है, तो ये पूरी तरह से दोस्तों आपका असत्य हो जाएगा। दूसरे नंबर पे जो लिखा है, नौकरशाही वे संगठन है जो प्रशासन के अधिकतम कुशलता लाता है, तो देखिएगा दोस्तों ये भी आपका सत्य हो जाएगा।
और इसके अलावा दोस्तों तीसरे नंबर का जो क्वेश्चन दे रखा है ये भी आपका असत्य है दोस्तों। चौथे नंबर का जो क्वेश्चन दे रखा है ये भी दोस्तों आपका असत्य है। और पाँचवें नंबर का जो क्वेश्चन दे रखा है दोस्तों ये भी आपका पूरा असत्य हो जाएगा। और छठे नंबर का क्वेश्चन भी दोस्तों आपका असत्य हो जाएगा। तो देखिएगा दोस्तों इस प्रकार से आप पूरी तरह से देख सकते हो, ये सत्य असत्य दोस्तों आपको इस प्रकार से बना लेने हैं। चलिएगा आप आगे बढ़ते हैं। तो देखिएगा दोस्तों इसको देख समझ लेने के बाद में आगे ये क्वेश्चन है जो कि दोस्तों आपके पेपर में आपको बिल्कुल देखने को मिलेंगे। तो आप लोग दोस्तों यहाँ से इसको तैयार कर लें। A to Z पूरे के पूरे क्वेश्चन पेपर में दोस्तों आपको परीक्षाओं में इसी प्रकार के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जैसा कि दोस्तों मेरे द्वारा यहाँ पर आपको दिखाया गया है। तो आप सब लोग दोस्तों यहाँ से इसको नोट कर लेंगे। इसी के साथ में दोस्तों इस वीडियो को यहीं पर पूरा करते हैं। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।